नमस्कार। कुछ दिनों पहले हरिद्वार में एक धर्म संसद का आयोजन किया गया, जो आजकल बड़ा सुर्खियों में बना हुआ है। उसका कारण यह है कि इस धर्म संसद में कुछ व्यक्तियों के द्वारा ऐसे स्पीच दिए गए जो कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली इन दोनों आधारों पर गलत है। अब उन्होंने क्या भाषण दिए इसकी हम यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे। उनके स्पीच कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली इन दोनों आधारों पर गलत इसलिए हैं क्योंकि वे स्पीच hate speech हैं। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि hate speech आखिर होता क्या है। तो शायद आपको जानकर यह आश्चर्य हो कि hate speech का स्पेसिफिक लीगल डेफिनेशन नहीं है। हाँ, यह जरूर है कि Indian Penal Code में इनडायरेक्टली hate speech की बात की गई है। उसके अकॉर्डिंग स्पीच, राइटिंग, एक्शंस अगर ऐसे हों जो हिंसा को फैला सकते हों, वो ऐसे हों जो कि कम्युनल डिसहार्मनी को फैला सकते हैं या सौहार्द को घटा सकते हैं, वो hate speech माने जाते हैं। और इस तरह के स्पीच, राइटिंग और एक्शन डीक्रिमिनलाइज घोषित किए जाते हैं। इसका मतलब यहां पर यह है कि hate speech free speech को लिमिटेशंस देता है, उसे सीमित करता है, जो किसी व्यक्ति, संस्था या ग्रुप को घृणा, हिंसा फैलाने से रोकता है। अब हम बात करते हैं Indian Penal Code के उन दो सेक्शंस की जो hate speech से रिलेटेड है। ये दो सेक्शन हैं 153A और सेक्शन 505। ये दोनों सेक्शन इन्फ्लेमेटरी स्पीच और expression से संबंधित है और hate speech को पनिश करने का प्रोविजन देता है। Section 153A religion, race, place of birth, language, इन सब के बेस पर डिफरेंट ग्रुप में घृणा, हिंसा फैलाने पर 3 साल की कैद की व्यवस्था करता है। इसके साथ ही यह सजा बढ़कर 5 साल हो सकती है अगर अपराध धार्मिक स्थान या धार्मिक आयोजन से संबंधित है। वहीं सेक्शन 505 सामाजिक शांति को भंग करने वाले कथन से संबंधित है और इसमें 3 साल या जुर्माना या दोनों की व्यवस्था है। अब हम बात करते हैं लॉ कमीशन की।
तो लॉ कमीशन का यह कहना है कि hate speech के लिए अलग से Indian Penal Code में सेक्शंस जोड़े जाएं, ना कि मौजूदा सेक्शन में इसे रखा जाए। लॉ कमीशन ने इसके लिए सेक्शन 153C और सेक्शन 505A को जोड़ने का प्रपोजल दिया है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने hate speech पर ब्रीफ डिस्कशन किया है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.